हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं राकेश कुमार, स्वागत है आपका एजुकेशन EdueGurukul में। दोस्तों, bpsc cgl को लेकर के, सचिवालय सहायक को लेकर के बहुत सारे बच्चों के मन में कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन इस सेंस में कि आपका एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है, इसके लिए हम लोग क्या पढ़ें और किन-किन सेक्शन पर फोकस करें और कंपटीशन जो है किससे है, किससे है मतलब चूंकि आपको पूरा आइडिया है कि टोटल मान लीजिए कि नोटिफिकेशन शायद इक्कीस सौ सतासी, इक्कीस सौ सतासी आपका टोटल जो है, इसमें हम लोग को पढ़ना है, जानकारी रखना है। इक्कीस सौ सतासी जो पोस्ट है, और आज का मेरा टॉपिक यही है कि आप लोग जो पढ़ रहे हैं, जो तैयारी जो कर रहे हैं, वो आपके लिए कितनी बड़ी चुनौतीपूर्ण हो सकती है। तो एग्जाम्स है, एग्जाम्स को कभी हल्का में नहीं लेना चाहिए। आपके जितने भी वर्क्स हैं उस सारे वर्क्स जो है इसके पीछे हैं। वर्क्स मतलब काम, काम मतलब इस सेंस में कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं, किस किस टॉपिक से आपको पढ़ना होगा। जो सक्सेसफुल स्टूडेंट हैं, जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, उनकी भी दिली तमन्ना है कि हम bpsc cgl का जो है कि एक सीट मेरा भी नाम हो। तो उसी सब बात पर आज हम लोग टॉपिक करेंगे, चर्चा करेंगे। चर्चा इस सेंस में करेंगे कि देखिए, जैसे आप bpsc आप देखते होंगे, bpsc, bpsc में कुछ पोस्ट ऐसे हैं जैसे एमओ का है पोस्ट, कुछ सुपरवाइजर जो पोस्ट है, सपोज that एक सिंपल भाषा में बता देते हैं, सुपरवाइजर का जो पोस्ट है उन लोग भी चाह रहा है कि हम लोग जो है bpsc cgl में जो है एग्जाम क्रैक करके हम लोग आराम से जो है कि नौकरी जीवन व्यतीत करें। इस बात से आप सहमत हैं या नहीं है? बिल्कुल आप सहमत होंगे। दूसरी बात कि इसमें जितने भी सुपरवाइजर के पोस्ट हैं वो लड़के ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके हैं bpsc, यानी कि मान लीजिए चलिए कि पैंसठ भी क्वालिफाई किए, सिक्सटी सिक्स क्वालिफाई किए। और बहुत आपको हम बता देते हैं कि बहुत ऐसे मेरे मित्र हैं जो इन सब पोस्ट पर अगर हुआ भी तो वो लोग ज्वाइन नहीं कर पाया। कारण क्या था कि रॉयल जॉब, आपका सेक्रेटेरिएट का जो जॉब है, बिहार सचिवालय का जो जॉब है, वो बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है। दूसरी बात, प्रमोशन की चांस, और ज़िंदगी भर आप पटना में रह जाएंगे।
आप हर कोई आज के डेट में क्या है, गुड्स खोजता है, कंफर्टेबल खोजता है, मतलब आराम खोजता है, सैलरी भी अच्छी खासी है, ठीक है। तो ये जो है ऑलरेडी चूंकि एग्जाम क्रैक कर चुके हैं पैंसठवीं में और छाछठवीं में, जो अच्छे पोस्ट पर है, जैसे आरडीओ पोस्ट पर हुए, आरओ पोस्ट पर हुए, आरओ के भी कुछ लड़के हमारे जैसे खास मित्र थे, वो आरओ उनका निकला हुआ था, पैंसठवीं में निकला हुआ था, लेकिन फिर भी वो सचिवालय में जॉब कर रहे थे। बोले कि उससे ज़्यादा हमको सैलरी मिल रही है, तो फिर हम फील्ड में जाके क्या करेंगे। इसलिए आपके साथ चुनौती क्या है उस पर हम आपको फोकस डाल रहे हैं। सिलेबस चूंकि आपको पता है 150 क्वेश्चन होंगे, 150 क्वेश्चन में आपका, अ, सब डाइवर्ट है, 50 जो आपका क्या होगा GS होगा, 25 जो 25 जो क्या होंगे आपको, अ, साइंस होंगे, उसके बाद 25 जो होगा आपका वो मैथ्स होगा, और लास्ट में आपका 50 क्या होगा वो रीजनिंग होगा। होगा ना बाबू, यही आपका सिलेबस है, निगेटिव मार्किंग भी है। तो ये लोग जो है, जो अब मान लीजिए सपोर्टेड आपका चौबीस छियालीस, चौबीस छियालीस bihardaroga SI और बाईस तेरह SI जो ऑलरेडी बच्चा जो है निकाल चुका है, चौबीस छियालीस ट्रेनिंग कर रहे हैं, बाईस तेरह ट्रेनिंग में जाने वाले हैं। तो ये लोग आपसे कहीं बेहतर होंगे तभी तो इनका रिजल्ट हुआ। और इनकी जो है कैपेसिटी मेरे अनुसार से हम बता रहे हैं कि आपसे कहीं ना कहीं ज़्यादा होगा। तो ये लोग ऑलरेडी जो है क्वालिफाई है, इनका तजुर्बा आपसे अच्छा होगा, क्योंकि आपको पता है कि टोटल जो है आपका वन पॉइंट समथिंग जो है मैंने सवा नौ लाख जो है कि फॉर्म जो है फिल हुआ है BSSC cgl के लिए। तो ये लोग जो है ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं, जो, जो सुपरवाइजरी पोस्ट के लिए हैं, ये लोग भी ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं, ये लोग भी आपको ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं। इनकी भी तमन्ना है कि हम लोग भी जो है बिहार सचिवालय सेवा का मौका मिले, हम जॉब करें। उस स्थिति में दोस्तों आप क्या करेंगे, इनसे आपको लड़ना होगा, इनसे आपको लड़ना होगा। तो उसके लड़ने के लिए क्या उपाय है, उसका उपाय यही है कि आप लोग आराम से जो है नोट्स बनाइए, बढ़िया से बेहतर तरीका से पढ़िए। मैथ्स और रीजनिंग जिसका अच्छा होगा उसका GS कमज़ोर होता है, जिसका GS पोर्शन अच्छा होगा उसका जा कर के मैथ रीजनिंग कमज़ोर होता है। इस बात को मान रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं? तो आपको करना क्या है कि अभी से ही आप PRACTICE SET, अभी से ही आप जो है कि ऑनलाइन टेस्ट है ना, अभी से ही आप नोट्स बनाइए, और जितने भी आपके पुराने जो सेक्शन जो पढ़े हुए हैं, जितने भी आपके पुराने सेक्शन जो पढ़े हुए होंगे उसको आप बार-बार उसको रिपीट करिए। आप एक आंकड़ा निकालिए, आपको मान लीजिए कि 150 क्वेश्चन है, 150 में से आपको लगभग जो है 120 से कम नंबर नहीं आना चाहिए, बॉयज़ के लिए बोल रहे हैं, लड़कियों के लिए कम से कम 107-8 से प्लस होना चाहिए, तब जा कर के प्री के लिए आप लगेगा कि आपका रिजल्ट होगा।
क्योंकि इतना तो फॉर्म आपका आ चुका है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग पढ़ने वाले ही हैं, कोई ज़रूर नहीं है। इसके अलावे भी आपको चुनौती ही मत समझिएगा कि पैंसठवीं bpsc या छठवीं या मान लो इसके पूर्व में जो क्वालिफाई लोग हैं या daroga, इसके अलावे भी बहुत सारे लोग हैं जो railway में अच्छे अच्छे पोस्ट पर जॉब कर रहे हैं, दिल्ली में कर रहे हैं, मुंबई में कर रहे हैं, बेंगलोर में कर रहे हैं, सिकंदराबाद में कर रहे हैं, कोलकाता में कर रहे हैं, और सबकी दिल्ली तमन्ना है कि हम लोग बिहार में आए। और पिछला बार भी यही हुआ था कि मैक्सिमम बच्चे, यानी कि 2014 की बात कर रहे हैं, फर्स्ट बार जब cgl जब आया था उसमें मैक्सिमम बच्चे जो है जॉबधारी थे, नौकरी छोड़ करके लोग आया। एनपीएस था, न्यू पेंशन स्कीम, उसको भी लोग छोड़ करके लोग आया। तो आपके लिए बहुत बड़ा चुनौतीपूर्ण है। अब उस चुनौतीपूर्ण को आप लोग जो है मेहनत करके आप लोग उसको करिए, ठीक है। आप लोग देखिए, हम लोग ऑनलाइन टेस्ट भी स्टार्ट किए हैं, seven five four one eight three four three और zero three, nine nine three one eight four three two six three, ये नंबर है। और निश्चित तौर पर हम आशा करते हैं कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट और ऑनलाइन क्लास, अगर आपको चाहिए कि नहीं रिजल्ट हमारी बेहतर हो, अगर आप चाहते हैं कि नहीं आपका जितने टोटल जो सीट्स हैं उसमें जा कर के इक्कीस सौ सतासी जो पोस्ट है, इक्कीस सौ सतासी, इस इक्कीस सौ सतासी में मेरा भी एक सीट रहे, तो उसके लेवल का पढ़ना होगा, उसके क्वेश्चन का लेवल को आपको पकड़ना होगा। भारत में नहीं बल्कि उसका मेन जो है आपका बिहार जो है चुनौती देता है। भारत के विभिन्न हिस्सों से बच्चे झारखंड से भी जुड़े हुए हैं, मान लीजिए उत्तर प्रदेश से भी फॉर्म फिल किए हुए हैं, राजस्थान से भी फिल किए हुए हैं, बहुत सारे बच्चे जो है बाहर से जो क्रैक कर चुके हैं एग्जाम, उसके लिए हम बता रहे हैं। और वो कहीं ना कहीं हमारा रिलेशन जो है बिहार से कहीं ना कहीं रहा है लोगों का, और सबकी दिल्ली तमन्ना है कि नहीं हम लोग बिहार में ही जॉब करें। एक अच्छे बुक्स का आज से ही आप लोग जो है बाणी, ऐसी परीक्षा वाणी का जो बुक आता है उसको लेकर के पढ़िए, यूथ कंपटीशन का जो बुक आता है उसको लेकर के पढ़िए। मैथ्स के लिए आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ जो आर एस अग्रवाल लेकर के फुली बना लीजिए। एक बार कंप्लीटली आप अर्थमेटिक आप बना लेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि कोई क्वेश्चन आपसे छूटेगा। रीजनिंग में मान लीजिए सपोर्टेड परफेक्ट पब्लिकेशन की एक बुक आती है, उसको लेकर के आप प्रैक्टिस कर लीजिए। और उसमें क्या है कि वो चीज़ बहुत सारे लिख सकते हैं, वर्बल भी है नॉन वर्बल भी है। जो चीज़ आपको पढ़ना होगा उस पर आपको ज़्यादा फोकस, चैप्टर की हम बात कर रहे हैं। और GS तो आप बहुत सारा लड़का समझता है कि मेरा GS अच्छा ही है, हो ही जाएगा। और सबसे ज़्यादा लड़कों का विकेट जो है, क्वेश्चन जो है GS का ही गिरता है। इसलिए GS पर आपको कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन को दूर करने के लिए सबसे सरल और सबसे सुंदर उपाय यही है कि आप लोग टेस्ट दीजिए। क्या दीजिए? टेस्ट दीजिए, यानी कि चाहे ऑफलाइन का टेस्ट हो और चाहे ऑनलाइन का टेस्ट हो, ठीक है ना।
ऑनलाइन हो या ऑफलाइन। उससे क्या होगा कि आपको जो है कि कंफ्यूजन आपको दूर होगा, क्या क्वेश्चन हो सकता है, क्या क्वेश्चन नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पर अगर पकड़ बनानी होगी आपको बेहतर, चूंकि हम लोग जो है आपका एप्लीकेशन के थ्रू ऑनलाइन टेस्ट, ऑनलाइन क्लास, और उसके बाद जो है कि क्वेश्चन लेवल जो होता है, क्वेश्चन लेवल जो पूछने का जो होता है, आप लोग बिल्कुल जो है हम लोग का कुछ अलग टाइप का होता है। इसलिए आशा करते हैं कि आप लोग बिल्कुल बिल्कुल जो है ऑनलाइन टेस्ट और ऑनलाइन क्लास एक बार आप लोग जुड़ करके देखिए। क्योंकि राकेश सर जो है हम पहले भी बोलते हैं, आज भी बोलते हैं कि कंटेंट ही मेरी पहचान है, और बिल्कुल ये बात सत्य है कि हम कंटेंट देते हैं, कंटेंट से नो कोताही, कंटेंट में हम कोताही नहीं करते हैं। इसलिए आपसे भी गुजारिश है कि अगर आप मान लीजिए कि मेरा कंटेंट देखना चाहते हैं, पढ़ाने का स्टाइल आप जानना चाहते हैं, जो आपको टू दी पॉइंट आपको चाहिए, तो बिल्कुल जो है दो चार वीडियो जो है मेरा यूट्यूब चैनल पर पब्लिक किया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं, कंटेंट भी आप देख सकते हैं। पढ़ना बहुत कुछ है लेकिन पढ़ना कुछ नहीं है। एक बात ध्यान रखिए, पढ़ना बहुत कुछ है लेकिन पढ़ना कुछ नहीं है। आपको एग्जाम निकालना है, ना कि आपको जो विद्वान बनना है। तो आपको एग्जाम निकालना है तो एक सटीक रणनीति जब आपके पास नहीं होगी, सटीक बुक का सिलेक्शन आपके पास नहीं होगा, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व कर पाएंगे और किस लेवल से क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में ज़्यादा आ रहे हैं, ये सब चारों पॉइंट जो है आपके जेहन में होना चाहिए। अगर आपके जेहन में ऐसा होता है तो कोई आपको प्री में रिजल्ट होने से रोकने माने होने से कोई रोक नहीं सकता है। अब प्री का रिजल्ट होगा तो प्री का रिजल्ट के बाद आपका मेंस का रिजल्ट होगा, ऐसी मेंस में आपको मेहनत करनी होगी तो प्री से ज़्यादा टफ आपका मेंस होगा, क्योंकि उसमें जा कर के आपको मेरिट बनानी है। तो मेंस में क्या है कि एक पेपर हिंदी भी है, एक पेपर आपका GS भी है, जो आपका प्री में GS रहेगा, वही सेम सेम है। हिंदी में सिर्फ आपको क्वालिफाई करनी है। बहुत सारे बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन है, हमको कमेंट्स करता है लोग कि हिंदी के लिए कौन सा बुक पढ़े प्री के लिए। अरे बाबा, आपको ये नहीं पता कि मेरा प्री का सिलेबस क्या है, वो आपको ये नहीं पता कि प्री में प्री में कौन कौन से सेक्शन से क्वेश्चन ज़्यादा आता आते हैं, आप कैसे एग्जाम देंगे। वैसे आपको कम से कम चार से पाँच लाख लड़के हैं, सोच लीजिए, हम आपको बता रहे हैं। अब बैठेंगे एग्जाम में, ये नौ सवा नौ लाख आपको जो दिख रहा है, फॉर्म जो दिख रहा है, इसमें से मात्र जो पाँच से छः लाख ही बैठेंगे लड़के लोग। उस पाँच से छः लाख में आधा आपको एक आधा लाख जो है कि उसमें क्या करेंगे कि ओ एम आर सीट भरने में गलत कर देंगे। तो बहुत ऐसी खामियां हैं। तो अगर आपको सटीक रणनीति, आपको चुनौती यहाँ है जो आपको अभी हम बताए हैं, इस चुनौती पर आपको खरे उतरना होगा, ठीक है। बिल्कुल ये चुनौती आपको यहाँ है, आपको यहाँ है, ठीक है। और आपका सड़सठवीं bpsc नहीं बल्कि आपका sixty six, sixty five, sixty four, माने बिफोर में जो भी लोग क्वालिफाइड लोग हैं, ये सब लोग चाहते हैं कि मेरा जॉब पटना में हो जाए।
तो आशा करते हैं कि दोस्तों आप लोग एक सटीक रणनीति अब बना करके पढ़िए। प्रतिदिन कम से कम आपका कम से कम चार से पाँच घंटा आपको समय देना ही देना होगा। इस सब्जेक्ट आपका बहुत सारे सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट जो आपकी कमज़ोर जो सब्जेक्ट है उस पर आपको और ज़्यादा पकड़ बनानी होगी। जो आपका पढ़ा हुआ चीज़ है उसको आप रिपीट करिए और जो आपका कमज़ोर पॉइंट है उस कमज़ोर पॉइंट को स्ट्रांग आप बनाइए और देखिए आपको बहुत मज़ा आएगा। अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप बिल्कुल हमारा दो चार वीडियो जो है आप निश्चित तौर पर जा कर के यूट्यूब चैनल पर आप देख लेंगे और कोई भी अगर आपको दिक्कत हो, परेशानी हो तो बिल्कुल आप कमेंट्स करेंगे, हम आपके साथ हैं। ठीक है, आपकी परेशानी को हम लोग हमेशा दूर करेंगे और हम चाहते यही हैं, इस बार मेरा मिशन यही है कि Edu eGurukul से, एजुकेशन ई गुरुकुल से मैक्सिमम बच्चों का जो है रिजल्ट हो। हम रिजल्ट के लिए मोहताज हैं, इसलिए जुड़ेंगे आप हमसे। अगर आप जुड़ते हैं, मैक्सिमम लोग जुड़ते हैं तो निश्चित तौर पर जो है कि मैक्सिमम रिजल्ट भी देंगे। और मैं बार-बार यही बोलता हूँ कि मेरी कंटेंट ही मेरी पहचान है। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों। आशा करते हैं कि ये जो चुनौती भरा जो आपका पास है ये आपके लिए सबसे बड़े जो है बाधक है रिजल्ट में। आपको जो, जो फ्रेशनर आप लोग नए लोग हैं, ये सब लोग ये जो बता रहे हैं, ये, ये लोग आपके रिजल्ट में बाधक हैं। इनके साथ आपको कैसे चुनौती देनी होगी ये सब सारी प्रक्रिया आपको हमने बता दिया और उसको आप लोग बार-बार रिपीट कीजिए। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो बिल्कुल अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिएगा कि बीच-बीच में जो है पढ़ाने के साथ-साथ जो है हम मोटिवेट भी बच्चों को करते रहते हैं कि किस लेवल से और कैसे आपको पढ़ना है। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा और अपने दोस्तों को जरूर भेजिएगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, इनकलाब जिंदाबाद।